नमस्ते फ्रेंड, आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ Potato bites की recipe, जो एकदम ही क्रिस्पी और टेस्टी बनके तैयार होती है। ये अंदर से एकदम सॉफ्ट और ऊपर से एकदम क्रंची होती है। स्पेशली ये बच्चों को बहुत ही पसंद आती है और हम अक्सर बच्चों को जब जिद करते हैं तो हम अक्सर बाज़ार से ये फ्रोज़न लेके आते हैं और घर पे Fry कर लेते हैं। लेकिन इसे बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है, ये पाँच या दस मिनट में बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए आज हम यही recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और उसमें 1 cup poha ऐड कर देंगे। ये मैंने जाड़ा वाला पोहा लिया है जो हम आलू पोहा के लिए यूज़ करते हैं। इसको वॉश करके 10 मिनट के लिए भिगो के रख देंगे। जब 10 मिनट हो जाएगी तो हम इसे एक छन्नी में छान लेंगे और इसका एक्स्ट्रा सारा पानी निकाल लेंगे। देखिए मैंने इसको छन्नी में डाल दिया है और इसे हम 2 मिनट ऐसे ही रहने देंगे ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। अब हम सेम बाउल में ये पोहा डाल देंगे। अब हम उबले हुए 2 आलू डालेंगे। यहाँ पे मैंने आलू को उबाल के मैश करके लिया है। ये 2 बड़ी साइज़ के आलू है जिसको मैंने उबाल के मैश कर लिया था। इसे भी हम ऐड कर देंगे। अब हम मसाले ऐड कर देते हैं। मसालों में हम Swad anusar namak, 2 चम्मच chat masala, ये छोटी वाली चम्मच है टीस्पून, और 1 चम्मच garam masala ऐड कर देंगे और ऊपर से Katahuva hara dhaniya डालेंगे। इसमें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं और ये बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। अगर आप स्पाइसी खाना चाहते हो तो इसमें आप हरी मिर्च का पेस्ट या तो चिली फ्लेक्स डाल सकते हो। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये हमने मिक्स कर लिया है। हमें ऐसे बाइंडिंग आने तक इसे मिक्स करना है। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम एक कढ़ाई में ऑयल लेंगे और उसे गरम होने के लिए रख देंगे। ऑयल को हमें हाई हीट पे ही गरम करना है।
अब हम इसके बाइट्स बना के रेडी कर लेते। देखिए ऐसे गोल गोल बना के हम रोल कर लेंगे। देखिए कितना आसान है। और ऐसे अलग-अलग चीज़ें बच्चों को बना के अगर देते हो तो बहुत ही शौक से खाते हैं। देखिए ऐसे रोल करके और साइड से प्रेस करके रोल कर लेंगे। ऐसे छोटे-छोटे बाइट साइज़ के रोल बना के रेडी करेंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरी recipe पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर एक वीडियो की notification आपको जल्द से जल्द मिल जाए। देखिए ऐसे ही हम सारे रोल्स को बना के रेडी कर लेते। यहाँ पे हमारा ऑयल भी गर्म हो गया है तो हम इसे ऐड कर देंगे। ये मैंने एक बैच बना के रेडी किया है। और हमें हीट को कम नहीं करना है, हमें हाई हीट पे ही इसे Fry करना है। अगर हमारी हीट थोड़ी कम होगी तो ये खुल जाएंगे, तो हमें ये ध्यान रखना है कि हमें हाई हीट पे ही इसको गर्म करना है। और एक बैच हम इसे इसमें ऐड कर देंगे और हम इसे ऐसे ही पकने देंगे, छन्नी वन्नी कुछ नहीं लगाएंगे क्योंकि इसको ऐसे चलाने से ये टूट जाते। तो जब तक ये अपने आप ऊपर तैरने ना लगे और गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसे छेड़ेंगे नहीं। देखिए हमारे सारे बाइट्स ऊपर तैरने लगे हैं। तो अब हम इसे एक दो बार ऐसे चला लेंगे ताकि वो अलग हो जाए। ये एक दूसरे के साथ चिपक जाते हैं, लेकिन कोई टेंशन की बात नहीं है, जब ये पक जाएंगे तो वो अलग हो जाएंगे। और जब ये गोल्डन ब्राउन के हो जाएंगे तो हम इसे टिश्यू पेपर में निकाल लेंगे। देखिए कितना मस्त बन के तैयार हुए, एकदम क्रिस्पी लगते हैं ये और कलर भी कितना प्यारा आया। तो आप भी ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। तो हम दूसरा बैच भी Fry करके खा Fry कर लेंगे। हम इसे भी सेम प्रोसेस से Fry करेंगे। अब हमारा दूसरा बैच भी बनके तैयार है।
ऐसे चिपक जाए तो आप छन्नी से इसे अलग कर सकते हो। अगर आप पहले ऐसे करने जाओगे तो ये टूट जाएंगे। जब ये अपने आप गोल्डन ब्राउन कलर के ना हो जाए तब तक हमें इसे पलटना नहीं। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। तो हमारे सारे Potato bites बन के रेडी है। तो चलिए हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। आप ये रेसिपी बना के ज़रूर ट्राई करना, आप सबको ज़रूर पसंद आएगा। स्पेशली बच्चे बहुत ही खुश हो जाते हैं। और इसे हम टोमेटो केचप के साथ सर्व करेंगे। तो मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।